नमस्कार दोस्तों, जय उत्तराखंड, जय देवभूमि। एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी को पता है, आपको हमारे चैनल पे छोटी छोटी अपडेट जो है उत्तराखंड जो लेटेस्ट जो वैकेंसी निकलती है, चाहे उसमें आउटसोर्स के माध्यम पे जो वैकेंसी निकलती है या परमानेंट जो वैकेंसी निकलती है, या जो प्रोजेक्ट बेसिस पे जो वैकेंसी निकलती है, इसके अलावा जो एडमिशन से रिलेटिव, एग्जामिनेशन से रिलेटिव या जो एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटिव या स्कॉलरशिप से रिलेटिव सारी वीडियोज़ हमारे चैनल पे मिल जाती है। जो लेटेस्ट अपडेट होती है वो हम यहाँ पे समय समय पे आपको देते रहते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि छोटी-छोटी जो अपडेट होती है एग्जाम्स से लेकर एडमिशन से लेकर या जो आपके जो है स्कॉलरशिप से लेकर या जो आपका जो लेटेस्ट जो वैकेंसी होती है उसको लेकर, उन सभी के लिए अपडेट जो आपको हमारे चैनल पे मिल जाती है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बार फिर से उत्तराखंड में जो लेटेस्ट जो है गवर्नमेंट वैकेंसी के बारे में, जिसमें हम बड़ी अपडेट देखने वाले हैं उत्तराखंड स्वास्थ्य विभाग भर्ती। उत्तराखंड स्वास्थ्य विभाग भर्ती में हम जो बात करने वाले हैं उत्तराखंड में जो नर्सिंग भर्ती है, नर्सिंग भर्ती का मतलब इससे पहले हाल ही में हमने देखा था जो पंद्रह पदों पर Nursing Officer की भर्ती हाल फिलहाल में उत्तराखंड में हुई है। उसके बाद तेरह सौ कुछ पदों पर और जो है जो है उत्तराखंड में नर्सिंग पदों पर वैकेंसी आनी है। जो विज्ञप्ति जो है 2020 में जब उत्तराखंड यूबीटीआर उत्तराखंड जो है बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के द्वारा अट्ठाईस सौ कुछ पदों पर विज्ञप्ति जारी की गई थी, जिसमें आपके पंद्रह सौ चौंसठ प्लस ये पद जो तेरह सौ पद हैं ये शामिल थे। लेकिन बाद में जो है आयोग के जो है इसमें संशोधन हुआ और संशोधन होने के बाद उत्तराखंड मेडिकल चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा ये पंद्रह सौ चौंसठ पदों पर जो है विज्ञप्ति जारी की और उसमें जो है भर्ती प्रक्रिया की गई है। अभी हम जो बात करने वाले हैं तेरह सौ जो पदों पर है, इन पदों पर जो है भर्ती को लेकर लेटेस्ट अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए, हमारा मेन जो मकसद है, जो भर्ती है उसमें चाहे वो नर्सिंग भर्ती हो, फार्मासिस्ट की भर्ती हो या अन्य कोई भर्ती हो, उसमें जो छोटी से छोटी लेटेस्ट न्यूज़ आ रही है वो हम आपको यहाँ पे समय समय पे अपडेट करते हैं, अपडेट करते रहते हैं जो लेटेस्ट अपडेट आती है। तो अब तेरह सौ तिरासी पदों पे जो है जो नर्सिंग अधिकारी के पदों का यहाँ पे जो भर्ती जो निकलनी है, इसमें देखिए मेडिकल कॉलेजों में जो नर्सिंग अधिकारी पदों का आरक्षण रोस्टर यहाँ पे तैयार हो चुका है। तेरह सौ तिरासी पदों पे जल्द यहाँ पे भर्ती शुरू होगी। ठीक है, तो प्रदेश सरकार ने स्वास्थ्य विभाग की तर्ज पर चिकित्सा शिक्षा विभाग में एक बार के लिए वर्षवार मेरिट पर नर्सिंग अधिकारी पदों पर चयन करने के लिए शासन से शासनादेश जारी हो चुका है। राजकीय मेडिकल कॉलेज दून, हल्द्वानी, अल्मोड़ा, श्रीनगर में खाली नर्सिंग अधिकारी पदों के आरक्षण रोस्टर को शासन की मंजूरी मिलने पर भर्ती प्रस्ताव बोर्ड को भेजा जाएगा। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे तेरह सौ तिरासी पदों पे जो आने वाली नर्सिंग अधिकारी के जो पदों पे जो भर्ती जो आनी है। इससे पहले पूर्व में हमने पंद्रह सौ चौंसठ पदों पे यहाँ पे जो है नर्सिंग अधिकारी के पदों पे भर्ती देखी। अब जो है तेरह सौ तिरासी पदों पे भर्ती आनी है, तो हम तेरह सौ तिरासी पदों पे जो भर्ती आनी है उसको लेकर यहाँ पे अपडेट दे रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो है प्रदेश के जो है राजकीय मेडिकल कॉलेजों में नर्सिंग अधिकारियों के तेरह सौ तिरासी पदों पर जल्द भर्ती प्रक्रिया शुरू हो सकती है। चिकित्सा शिक्षा विभाग ने खाली पदों का आरक्षण रोस्टर तैयार कर प्रस्ताव शासन को भेज दिया है। उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से वर्षवार मेरिट के आधार पर अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। तो इसमें भी हाल में जो पंद्रह सौ चौंसठ पदों पे जो भर्ती हुई थी उसमें भी हमने देखा था सीनियरिटी बेसिस पे जो है भर्ती प्रक्रिया हुई। तो इन जो आने वाली जो तेरह सौ तिरासी पदों पे Nursing Officer की जो भर्ती रहेगी इसमें भी वर्षवार मेरिट के आधार पर सीनियरिटी वाइज आधार के आधार पर यहाँ पे चयन किया जाएगा। नर्सिंग कोर्स करने वाले जो प्रशिक्षित युवा लंबे समय से राजकीय मेडिकल कॉलेज में नर्सिंग भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। प्रदेश सरकार ने स्वास्थ्य विभाग की तर्ज पर चिकित्सा शिक्षा विभाग में एक बार के लिए वर्षवार मेरिट पर नर्सिंग अधिकारी पदों पर चयन करने के लिए शासन से शासन आदेश जारी हो चुका है। तो आपको बता दें जो पंद्रह सौ चौंसठ भर्तियां यहाँ पे हुई थी हाल फिलहाल में नर्सिंग अधिकारी की, ये जो है स्वास्थ्य विभाग में निकली थी। और ये जो तिरासी तेरह सौ तिरासी पदों पे जो भर्ती होगी ये होगी आपकी चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत। चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग का मतलब जो मेडिकल कॉलेजों में जो Nursing Officer की भर्ती आनी है तेरह सौ तिरासी पदों पे ये मेडिकल कॉलेजों के लिए आएगी। और जो पंद्रह सौ चौंसठ पदों पे जो भर्ती हुई है ये हुई थी स्वास्थ्य विभाग में, जिसके आपके तमाम जो गवर्नमेंट सरकारी जिला अस्पताल हो गए, C S C P S C हो गए, इनके लिए ये आपका हो गया, ठीक है। तो राजकीय मेडिकल कॉलेज दून, हल्द्वानी, अल्मोड़ा, श्रीनगर में खाली नर्सिंग अधिकारी पदों के आरक्षण रोस्टर को शासन की मंजूरी मिलने पर भर्ती प्रस्ताव बोर्ड को भेजा जाएगा। चिकित्सा चिकित्सा शिक्षा विभाग के निदेशक डॉक्टर आशुतोष स्याना ने बताया कि नर्सिंग अधिकारी पदों की भर्ती के लिए आरक्षण रोस्टर तैयार कर प्रस्ताव शासन को भेजा गया है। शासन की मंजूरी मिलने पर उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से चयन प्रक्रिया की जाएगी। तो ये तो तेरह सौ तिरासी पदों पे जो भर्ती होगी ये भी आपकी जो है उत्तराखंड जो चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड यानी U K M S S B के थ्रू ही यहाँ पे होगी। Uttarakhand medical service selection board के थ्रू ही ये भर्ती प्रक्रिया की जाएगी। पूर्व में जो पंद्रह सौ चौंसठ भर्ती हुई है, पंद्रह सौ चौंसठ पदों पे जो नर्सिंग अधिकारी की भर्ती हुई है, ये भी जो है उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से की गई है। और ये वाली भर्ती भी अब आपकी तेरह सौ तिरासी पदों पे जो है आपकी चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से ही की जाएगी। हालांकि हमने पूर्व में अगर आप मेरी वीडियोस को रेगुलर देखते हैं तो हमने एक बार जो है आयोग की तरफ से इसमें ऑफिशियल नोटिफिकेशंस भी देखा था और ये अपडेट आई थी कि भाई तेरह सौ तिरासी पदों पे जल्द जो है भर्ती प्रक्रिया की जाएगी नर्सिंग अधिकारियों की मेडिकल कॉलेज के अंतर्गत। और उसके बाद जो है इसमें बीच में जो है अपडेट नहीं आ रही थी, अब अपडेट मिल रही है। तो आशा करते हैं कि ये भर्ती जल्द से जल्द हो और जो तमाम ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका कि पंद्रह सौ चौंसठ भर्ती, पंद्रह सौ चौंसठ पदों पर जो भर्ती प्रक्रिया है उनमें नाम नहीं आया है, तो इस इन जो है वेटिंग लिस्ट में जो कैंडिडेट थे या जिनका जो है कुछ एक दो जो है जो आपका जो है एक दो कैंडिडेट के नाम, मतलब आपका जो वेटिंग लिस्ट है उसमें आपका जो है पाँच पाँच छः कैंडिडेट को लेकर वेटिंग में था, तो इस वाली लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। जो तेरह सौ तिरासी पदों पे जो भर्ती प्रक्रिया होगी उसमें आपका नाम आ जाएगा। तो ये आपको देखिए, सबसे पहले तो इस भर्ती, ये भर्ती जब भी आएगी तब भी आएगी, लेकिन उससे पहले आपको कुछ जो है इम्पोर्टेंट काम पहले कर लेने हैं। सबसे पहले तो क्या करना आपको, जो आपका रजिस्ट्रेशन है, जो आपका नर्सिंग जीएनएम का है या बीएससी नर्सिंग का है, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो आपका रिन्यू होना चाहिए। सबसे पहले तो आपको ये काम करना है कि आपका रिन्यूअल होना चाहिए, वो जो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो रिन्यू होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि हमने जो पंद्रह सौ चौंसठ पदों पे जो भर्ती देखी थी उसमें बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे देखे थे जिनके जो, जो रिजेक्ट हो गए थे। रिजेक्ट होने के कारण क्या था कि बहुत आधे से ज़्यादा जो कैंडिडेट थे जो रिजेक्ट इसलिए हुए थे क्योंकि उनका जो है जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट था वो उन्होंने टाइम से रिन्यू नहीं किया था। अब उसमें एक डेट दी जाती है कि जो विज्ञापन की जो है आवेदन करने की लास्ट डेट तक आपका जो है रिन्यू होना चाहिए। और देखिए रिन्यू होने में भी आपको पता है एक से एक से तीन महीने लग जाते हैं आपका रजिस्ट्रेशन जो सर्टिफिकेट है, जब आप रिन्यूअल के लिए जाते हैं तो उसमें भी टाइम लग जाता है। तो ये काम आपको अभी कर देना है क्योंकि ये भर्ती जो है कभी भी जो है इसका विज्ञापन जारी हो सकता है और कभी भी इसमें आवेदन शुरू हो सकते हैं। तो उससे पहले आपको ये काम कर लेना है। आपका जो रजिस्ट्रेशन हो रखा है, रजिस्ट्रेशन को अगर आपने रिन्यू नहीं किया है अपना रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट तो उसको आपको रिन्यू कर देना है, ठीक है। और बाकी जिनका ओबीसी का सर्टिफिकेट है, एससी एसटी है, ठीक है, उनके जो सर्टिफिकेट है वो करंट ईयर में रिन्यू होने चाहिए, तभी जो है आपको जो है उसका आरक्षण का लाभ मिल पाएगा। तो ये तमाम छोटी-छोटी बातें हैं जो हमने पूर्व में जो भर्ती हुई है पंद्रह सौ चौंसठ पदों पे उनमें भी देखी थी। आ, उसमें जो है बहुत छोटी-छोटी जो है गलतियां कैंडिडेट ने की थी, जिस वजह से उनको जो है आयोग ने रिजेक्ट कर दिया था। उनका नाम आने के बाद भी उनके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद उनको रिजेक्ट कर दिया था क्योंकि उनके डॉक्यूमेंट्स में जो है कुछ ना कुछ कमी थी। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। बाकी देखिए जब भी इसका विज्ञापन जारी होगा या कोई भी और अपडेट आएगी इस भर्ती को लेकर तो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है।